हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। साथियों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है आपको बताएंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अक्सर क्या है एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार क्या है रिपीट होते जाते हैं। अगर खास तौर से बात की जाए यूजीसी नेट सेट के जो एग्जाम की है तो उसमें क्या है कईयों बार ये जो क्या है क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका फ़ायदा पहुंच सके। तो आइए शुरू, सबसे पहले जो है क्वेश्चन नंबर एक जो है वो है एक रूपतावाद सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिया था जेम्स हटन ने, एक रूपतावाद जो सिद्धांत था। फिर भू अभिनति की अवधारणा किसने दी थी? ये दी थी हॉल और डाना ने। ये पूछा गया था नेट दिसंबर, नेट जून का जो 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ था, 2019 जो जून का एग्ज़ाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था भू अभिनति की अवधारणा। फिर नेक्स्ट है प्रवाल भित्ति से जुड़ा निमज्जन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ये किया था चार्ल्स डार्विन ने। फिर अनंत शैल स्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है नीतिलंब, नीतिलंब कहा जाएगा। नेक्स्ट जो है वो है आइस क्रिस्टल सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था वर्गरॉन ने, आइस क्रिस्टल सिद्धांत। फिर वर्तमान भूत की भूतकाल वर्तमान की कुंजी है, जुड़ा है एक रूपतावाद से। ये भी जो क्या है इस बार जो नेट का जो एग्जाम हुआ था दिसंबर 2019 में उसमें पूछा गया था, दिसंबर 2019। नेक्स्ट है वायुराशि की स्थिरता, ये जो क्वेश्चन है वो क्या है क्लाइमेटोलॉजी से मेरे से यहाँ पे नोट हुआ है, जिसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, पर फिर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको बता देता हूँ। वायुराशि की स्थिरता या अस्थिरता की डिग्री निर्धारण के लिए अक्सर किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? यह है रेडियो साइनेडस, रेडियो साइनेडस इसका आंसर होगा। ये मेरे से यहाँ पे क्या गलती से नोट हो गया। नाज़का पटल किस दिशा की ओर क्या है मूव कर रहा है? तो ये है पूर्व दिशा की ओर। क्या है नाज़का प्लेट क्या है मूव कर रहा है, किधर कर रहा है? पूर्व दिशा की ओर। फिर नेक्स्ट है हाइड्रोलिक स्लोप थ्योरी प्रतिपादित की थी, वो की थी आर ई हर्टन ने। फिर नेक्स्ट है नदी समतल की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी? नदी समतल की अवधारणा जो है वो दी थी क्रिकमे ने। फिर है गुटनबर्ग असत्ता किस से जुड़ी हुई या किसके बीच पाई जाती है? यहाँ पे मैं एक बात बता देना चाहूँगा कि यहाँ से जो है ये इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ से ये क्वेश्चन है, तो यहाँ से जो क्या है हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, मैक्सिमम ज़्यादा संभावनाएं रहती है। जैसे कभी गुटनबर्ग असबत्ता पूछा जाता है, कभी रेप्टी असबत्ता पूछा जाता है, कभी माहो बेलिस असबत्ता पूछा जाता है। तो इस तरह से क्या है कभी कोनार्ड असबत्ता पूछा जाता है। तो इसको क्या है थोड़ा ठीक से देख ले, मैंने तो यहाँ पे क्या है एक क्वेश्चन ही नोट किया है। तो किसके बीच पाई जाती है? ये पाई जाती है प्रवाल एंड क्रोड के बीच।
फिर नेक्स्ट है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था अल्फ्रेड वेगनर ने 1912 में, जिसमें उसने कहा कि भाई महाद्वीपों को क्या है, खिसका हुआ था। फिर प्लेट शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये भी जो क्या है इस बार की दो नेट 2019 में क्या है पूछा गया था, दिसंबर का जो नेट हुआ था। प्लेट शब्द का जो सर प्रथम प्रयोग जो है वो टूजो विल्सन ने किया था। फिर एक क्रेटोजन शब्द का प्रयोग किसने किया था? वो किया था क्रोबर ने, अपना जो सिद्धांत दिया था भू अभिनीति का, उसमें क्या है उसने इस शब्द का क्या है प्रयोग किया था क्रेटोजन का। फिर है पेंडिप्लेन शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये एल सी किंग ने किया था। यहाँ से भी जो क्या है ये तीन चार टर्म है, पेंडिप्लेन, पेन प्लेन, पेन फेन, इंच प्लेन, इस तरह के। तो यहाँ से भी क्या है हमेशा क्या है एक क्वेश्चन पूछा जाता है, जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जितने बार भी मैं एग्जाम देता हूँ तो ज़रूर यहाँ से क्या है क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसको क्या है थोड़ा ठीक से देख लिया आप। पेंडिप्लेन शब्द का प्रयोग किया था एल सी किंग ने। फिर उसके बाद जो है पेनीप्लेन शब्द का प्रयोग किया था, वो क्या था क्रिकमे ने, क्रिकमे ने किया था। ये जो क्वेश्चन है ये इस बार के नेट में पूछा गया था, पेंडिप्लेन शब्द का प्रयोग। फिर इंच प्लेन शब्द का प्रयोग, इसका जो आंसर है वो मुझे याद नहीं आया, अगर आप लोगों को याद हो तो प्लीज़ कमेंट करें ताकि मुझे भी पता लगे। फिर उसके बाद एक पेन प्लेन शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये किया था एल सी लासन ने किया था, एल सी लासन। फिर ज्वालामुखी से निष्कासित होने वाले पदार्थों में सर्वाधिक मात्रा किस चीज़ की होती है? ये होती है वाटर पेपर्स की। एच पी सेट में पूछा गया था ये क्वेश्चन। फिर महाद्वीपीय विस्थापन के संबंध में सबसे उपयुक्त प्रमाण जो क्या है कौन सा है, एविडेंस कौन सा है, वो है जिक्सा फिट, सबसे उपयुक्त प्रमाण माना जाता है जिक्सा फिट। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, महासागरीय तल प्रसार सिद्धांत किसने दिया था? सी फ्लोर स्प्रेडिंग, वो दिया था हेरियस ने 1960 के दशक में। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पे स्थित है या कौन सा है? वो है बैरन द्वीप। फिर नेक्स्ट है सुंदरवन डेल्टा किस प्रकार का डेल्टा है? वो है बर्ड फुट डेल्टा, पंजाकार डेल्टा है, उसकी शेप जो किस तरह की है, पंजाकार की है। आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप जो इन क्वेश्चन को है वो थोड़ा डिटेल में बुक्स में देखोगे तो आपके लिए जो क्या है वो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा नेट के एग्जाम के लिए। थोड़े आपके क्या है इसमें कॉन्सेप्ट सुधर जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम जो क्या है इन्हीं में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं बहुत ही मोस्टली जो क्वेश्चन है वो आपको बता रहा हूँ, इन्हीं में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस इतना है कि थोड़ा यहाँ पे मैं इस तरह का आप क्वेश्चन नोट किया हूँ, वहाँ पे थोड़ा आपको से थोड़ा दूसरी तरफ से तरह से क्या है घुमा फिरा के पूछ दिया जाए तो बेस्ट रहेगा आपके लिए। फिर है माहो बेसिक असबत्ता सीमा किसके बीच स्थित है? प्रॉपर्टी और ऊपरी पवार के बीच। किसके बीच है? प्रॉपर्टी और ऊपरी पवार के बीच। फिर है एक प्लेट को दूसरे प्लेट के नीचे क्या खिसकने को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है अभिसरण होना।
फिर है सैन एंड्रियाटिक भ्रंश है एक किस प्रकार का भ्रंश है, रूपांतरण, ये भी क्या बहुत ही बार क्या है एग्जाम में पूछा गया है। ये मुझे लग रहा है ये जून 2019 में आया था ये, ये क्वेश्चन नेट के एग्जाम में। नेक्स्ट है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज पुस्तक किसने लिखी थी? बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ये लिखी थी विलियम मॉरिस डेविस ने, प्रजातियों की उत्पत्ति से संबंधित थी। आइसोस्टेसी भूसंतुलन की किसका सिद्धांत किसने दिया था? ये डटन ने दिया था। ये भी मुझे लग रहा है कि ये भी शायद नेट दिसंबर में पूछा गया था, मुझे कुछ ऐसा याद आ रहा है, नेट दिसंबर 2019 में पूछा गया था ये क्वेश्चन भी। फिर भूआकृतिक चक्र जियोमॉर्फोलॉजिकल साइकिल के प्रतिपादक कौन थे? इसका जो राइट आंसर है वो है वाल्थर पेक। फिर ये प्रिंसिपल ऑफ जियोलॉजी पुस्तक किसने लिखी थी? ये लिखी थी चार्ल्स लॉयल ने। फिर है हिम युग में किसका सर्वाधिक क्या है योगदान रहा, योगदान रहा था? यह है लुइस अगस्सीज। ये भी क्या है नेट जो अभी हुआ था दिसंबर 2019 उसमें क्या है ये भी पूछा गया था, और वहाँ पे कुछ इस तरह का पूछा गया था कि हिम युग से किसका संबंध रहा है, तो इसका जो राइट आंसर है वो लुई अगस्सीज था। संवहन तरंग सिद्धांत किसने दिया था? संवहन तरंग कन्वेक्शन करंट थ्योरी ये दिया था आर्थर होम्स ने। हमारा गति में धरातल ओवर मोबाइल अर्थ पुस्तक किसने लिखी थी? ये लिखी थी दिल्ली में, दिल्ली ने। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए ज़रूर वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें ताकि मुझे पता चल सके कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और आगे भी क्या है मैं दूसरे जो पार्ट्स है जैसे क्लाइमेटोलॉजी है, ओशनोग्राफी है और भी बहुत सारे पॉपुलेशन ज्योग्राफी जितने भी हैं ह्यूमन और फिजिकल ज्योग्राफी उसकी भी मैं इस, इस तरह के क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो वीडियो है आपके लिए बना सकूं। तो आपके कमेंट से ही आपके लाइक से ही मुझे प्रेरणा मिलेगी। नेक्स्ट है चतुष्फलकीय सिद्धांत क्या था अ, दिया था, वो दिया था लिथियन ग्रीन ने दिया था। चतुष्फलकीय सिद्धांत लिथियन ग्रीन ने दिया था। फिर यह प्लेट विवर्तनिकी का जन्मदाता माना जाता है डब्ल्यू जे मॉर्गन को माना जाता है। प्लेट विवर्तनिक का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था, उसके जन्मदाता माने जाते हैं मॉर्गन को माना जाता है। और प्लेट जो शब्द का प्रयोग किया था वो सर्वप्रथम मैंने पहले बोला था वो किया था टूजो विल्सन ने। नेक्स्ट है तैराव का नियम लॉ ऑफ फ्लोटेशन, ये दिया था एरी, एरी ने दिया था ये। फिर रेडियो एक्टिव एक्टिवता का सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था जॉली ने, रेडियो एक्टिवता का। फिर नेक्स्ट है द डेप्थ ऑफ सी पुस्तक किसने लिखी थी? ये लिखी थी आर ए डेली ने, डेप्थ ऑफ सी महासागर की गहराई आर ए डेली ने लिखी थी। फिर इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी दी थी, वो दी थी एच एफ रीड ने।
फिर नेक्स्ट है question number fourteen, the earnest earth पुस्तक लिखी है, ये लिखी है जे एस टीरियर्स। ये भी जो क्या है इस बार क्या है क्वेश्चन पूछा गया था दिसंबर 2019 में नेट के एग्जाम में। ऐसे इन जियोमोर्फोलॉजी पुस्तक किसने लिखी थी? जी एस ड्यूरी ने लिखी थी। कोबर का भू सन्नति का सिद्धांत किसकी संरचना को समझाता है? वो समझाता है हिमालय की उत्पत्ति को, हिमालय की उत्पत्ति से संबंधित है कि हिमालय की उत्पत्ति किस प्रकार हुई। त्रिकूट शब्द का प्रयोग भूआकृतिक विज्ञान में किसने किया था, या त्रिकूट का प्रयोग जो क्या है किसने किया था, किस, तो इसका जो आंसर था वो था डेविस। सर ऐसा भी कभी कभी क्वेश्चन आता है कि डेविस के त्रिकूट में इनमें से कौन सा भाई सम्मिलित नहीं है, संरचना, अवस्था, समय और एक और दिया जाता है कभी कभी वो स्थिति दी जाती है मैक्सिमम, कुछ और भी दे सकते हो ऑप्शन पर मैक्सिमम ये दिया जाता है। तो उनमें से ये जो तीनों है वो डेविस की त्रिकूट में थे, संरचना, अवस्था और समय। नेक्स्ट है हिंद महासागर में चुंबकीय विसंगतियों का पता लग, किसने लगाया था सर्वप्रथम? वो लगा था वाइन और मैथ्यूज ने लगाया था उन्नीस में कि हिंद महासागर में क्या है चुंबकीय विसंगतियाँ क्या है पाई जाती है। कास्ट प्रदेशों में अपरदन चक्र की संकल्पना दी थी, ये दी थी वार्डी ने। किसने दी थी? वार्डी ने। नेक्स्ट है परिहिमानी अपरदन चक्र दिया था, ये दिया था पोलिटियर ने, पोलिटियर ने दिया था। फिर सामान्य अपरदन चक्र दिया था डब्ल्यू एम डेविस ने, विलियम मॉरिस डेविस ने दिया था सामान्य अपरदन चक्र। ये जो दिया था वो क्या है नदी, नदी, नदी के अपरदन चक्र से जुड़ा हुआ सामान्य अपरदन चक्र। एल सी किंग के अनुसार ढाल का क्रम जो है, एल सी किंग ने जो है वो ढाल को क्या है चार भागों में बांटा है, जिसका सही क्रम जो है वो उत्तल ढाल, मुख्य पृष्ठ ढाल, सरलरेखीय ढाल और अवतल ढाल है। तो ये भी आप क्या है ध्यान रखें। संवाना अपरदन चक्र दिया था, ये दिया था पू और थॉमस ने। संवाना अपरदन चक्र पू और थॉमस ने, पूग, पूग और थॉमस। यह किसने कहा था कि the rocks are the pages of history? ये कहा था मॉर्गन ने, rocks are the pages of history, जो चट्टानें क्या है भाई इतिहास के पढ़ने हैं, ये मॉर्गन ने कहा था। फिर हमारे यहाँ पे क्या है पचास क्वेश्चन पूरे होते हैं, उसके बावजूद कभी-कभी यहाँ से भी क्या है क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे बारखान से सैंड ड्यून्स जो होते हैं, बलुआ स्तूप, पेडनास्टर झील, गोखरू झील, रैश मोटाने, ये सब क्या है टोपोग्राफी है, पर मैं मैन मैन बता रहा हूँ जिनसे क्या मैक्सिमम कई बार क्या है क्वेश्चन देखने को मिले हैं। इंसेलबर्ग, नदी घाटी और स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट से, इनसे क्या है मुख्य रूप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैसे आपको क्या है सारी स्थलाकृतियाँ एक एक बार पढ़नी जरूर है, पर फिर भी इनको जो मैं बता रहा हूँ उनको क्या थोड़ा डीपली पढ़ें। तो ये हमारे क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जियोमोर्फोलॉजी से। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम फिर क्लाइमेटोलॉजी में के मैं क्या है आपको इस तरह के क्वेश्चन बताऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद लगा हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ताकि मुझे प्रेरणा मिल सके और मैं उत्साह के साथ क्या है आपके लिए क्या है दूसरी जो वीडियो है क्लाइमेटोलॉजी की, इसके बाद ओशनोग्राफी की और भी सभी पार्ट्स की क्या है आपको अपने इस इस यू क्या है यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकूं। तो साथियों अभी आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।